आज का हमारा टॉपिक है Epidemiological Triad, जिसे हम महामारी विज्ञान त्रय भी कहते हैं। एपिडेमियोलॉजी मीन्स होता है, एपिडेमियोलॉजी मीन्स हम लोगों ने पढ़ा था कि किसी भी डिजीज के डिस्ट्रीब्यूशन, डिटर्मिनेंट एंड फ्रीक्वेंसी के स्टडी को हम एपिडेमियोलॉजी कहते हैं। और आज है epidemiological triad. Triad means triangle, एक ट्रायंगल बनाया गया है जिसके अकॉर्डिंग एपिडेमियोलॉजी के इफेक्ट, एजेंट, होस्ट, इन्वायरमेंट क्या कैसे इफेक्ट करता है, किसको इफेक्ट करता है, क्यों इफेक्ट करता है, वही ये Epidemiological Triad में बताया गया है। तो सबसे पहला हमारा है एजेंट, जिसे हम एजेंट कहते हैं। एजेंट मतलब जो भी कॉजेटिव एजेंट है, मतलब जो जिससे डिजीज़ हमारा काउज होता है उसे हम एजेंट कहते हैं। और नेक्स्ट है हमारा होस्ट। होस्ट क्या होता है? होस्ट कोई भी लिविंग थिंग्स, एनिमल या फिर ह्यूमन हो सकते हैं, जो मोस्ट प्रोन होते हैं एजेंट को अपने अंदर कैरी करने के लिए, अपने अंदर सर्वाइव कर करवाता है, ये होस्ट कहलाता है। इन्वायरमेंट क्या है? इन्वायरमेंट जो है वो एजेंट और होस्ट के बीच मीडिएटर या फिर लिंक, एक हम कह सकते हैं कि लिंक का काम करता है कि अगर इन्वायरमेंट सही है तो एजेंट जो कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म या पैथोजन है वो इन्वायरमेंट में सर्वाइव नहीं कर पाएगा। तो अगर सर्वाइव नहीं कर पाए, एनवायरनमेंट सही है तो होस्ट को इफ़ेक्ट नहीं करेगा। अगर हमारा एनवायरनमेंट सही नहीं है तो जो एजेंट है वो इनएक्टिव फॉर्म में एनवायरनमेंट में सर्वाइव करता है, उसकी वजह से हमारा होस्ट के हेल्थ को इफ़ेक्ट करता है। तो आज हम यही पढ़ेंगे कि एजेंट, एनवायरनमेंट या फिर होस्ट जो है एक दूसरे को एक दूसरे से कैसे इंटर रिलेटेड है या फिर कैसे एक दूसरे को इफ़ेक्ट करते हैं, इसी के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे। सबसे पहला हमारा है एजेंट। एजेंट में कुछ टाइप्स हैं, biological, nutritional, mechanical, physical, chemical and social. तो बायोलॉजिकल एजेंट क्या होता है? बायोलॉजिकल एजेंट हमारा होता है कोई भी बैक्टीरिया, वायरस, फंगी, प्रोटोजोआ, ये सब जिसकी वजह से हमारे डिजीज़ काउज होता है वो बायोलॉजिकल एजेंट में आते हैं। वायरस से हमें वायरल फीवर या फिर कोई वायरस से कोई भी इन्फेक्शन हो सकते हैं, ये सब जो है वो अगर हमारे बॉडी में चले आए, हमारे बॉडी में इंटर कर गए तो हमारे बॉडी को इफ़ेक्ट करेगी, हमारे हेल्थ को इफ़ेक्ट करेगी। नेक्स्ट है हमारा न्यूट्रिशनल। न्यूट्रिशनल एजेंट क्या होता है? न्यूट्रिशनल एजेंट हम कह सकते हैं कि आ, किसी भी प्रकार का डेफिशिएंसी, जैसे प्रोटीन डेफिशिएंसी हो गया, कैल्शियम डेफिशिएंसी हो गया, या अच्छे से कोई डाइट नहीं ले पा रहा है तो न्यूट्रिशनल न्यूट्रिशनल एजेंट में आता है, जिसकी वजह से हमारे हेल्थ को इफेक्ट करता है। अगर प्रोटीन डेफिशिएंसी हो गया तो फिर हम बीमार पड़ जाएंगे। नेक्स्ट है हमारा मैकेनिकल एजेंट। मैकेनिकल एजेंट कोई भी मैकेनिकल प्रेशर से, जैसे कोई ट्रामा हो गया, इंजरी वगैरह हो गए, ये मैकेनिकल एजेंट में आते हैं। नेक्स्ट है हमारा फिजिकल। फिजिकल हमारा होता है कि फिजिकल जैसे कि हमें एक्सेसिव सनलाइट हो गए या फिर एयर पॉल्यूशन वगैरह हो गया, ये फिजिकल एजेंट में आते हैं। ऐसे एक्सेसिव सनलाइट में अगर हम बार बार बाहर जाते हैं तो स्किन बर्न हो सकते हैं, स्किन बर्न होंगे, फिर उसके बाद उससे स्किन कैंसर वगैरह भी हो सकते हैं। तो एक्सेसिव सनलाइट भी हमें या फिर कोल्ड हो गया, ह्यूमिडिटी हो गया, ये सभी हमारे हेल्थ को इफेक्ट करता है। नेक्स्ट है हमारा केमिकल एजेंट। केमिकल एजेंट क्या होता है? केमिकल एजेंट जैसे कोई भी एसिड हो गया, गैस हो गया, तम्बाकू जो इंसान जनरली खाते हैं तो तम्बाकू हो गया, पॉइजन्स कोई कोई ले लेते हैं, पॉइजन्स, ये सारे केमिकल एजेंट में आते हैं। नेक्स्ट है हमारा सोशल एजेंट। सोशल एजेंट क्या होता है? सोशल एजेंट जैसे कि एजुकेशन की कमी हो गई या फिर ऑक्यूपेशन, जैसे कि किसी भी जगह पे कोल फैक्ट्रीज वगैरह में अगर हम आ, काम कर रहे हैं तो उस उसमें जो है डस्ट वगैरह डस्ट वगैरह फैलेंगे, डस्ट की वजह से हम उसे इनहेल करेंगे तो हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन हो सकता है, जिसकी वजह से हमारे हेल्थ को इफ़ेक्ट करेगा, ये सोशल में आता है। और एडुकेशन, जैसे कि अगर हमें हेल्थ एडुकेशन नहीं है कि हमें क्या सही से खाना चाहिए क्या नहीं खाना चाहिए, तो इस वजह से भी हमारे हेल्थ को इफ़ेक्ट करता है। तो यही हमारा एजेंट है। नेक्स्ट है हमारा होस्ट। होस्ट क्या होता है? होस्ट वो लिविंग थिंग्स होते हैं, जैसे एनिमल या फिर ह्यूमन को ले लेते हैं, जिस जो मोर प्रोन होता है एजेंट को अपने अंदर कैरी करने, जिसकी वजह एजेंट की वजह से अगर डिजीज़ का जिसमें होता है, जो एजेंट को कैरी करता है वो होस्ट होता है। होस्ट में हमारा पहला है बायोलॉजिकल। बायोलॉजिकल एजेंट को हम कह सकते हैं जेनेटिक। कुछ डिजीज़ जो होते हैं वो जेनेटिक होते हैं, हमारे माता पिता से हम में आते हैं। जो आ, कुछ डिजीज़ जो होते हैं वो हमारे माता पिता से हम में आते हैं। अगर हमारे माता पिता को वो डिजीज़ है तो बाय जीन्स, थ्रू जीन्स वो हमारे अंदर आएंगे। जैसे कि डायबिटीज़ मेलाइटस हो सकता है, हाइपरटेंशन हो सकता है, कार्डियक डिजीज़ वगैरह हो सकता है, ये बाय जीन्स के थ्रू भी हमारे अंदर आ सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा एज। कुछ डिजीज़ जो है वो एज एज फैक्टर करते हैं, जैसे कि चाइल्डहुड में कुछ डिजीज़ हो सकते हैं, कुछ डिजीज़ एडोलसेंस एज में हो सकते हैं, कुछ ओल्ड एज में हो सकते हैं। जैसे कि चाइल्डहुड में जो है व्हीपिंग कफ हो सकता है, और एडोलसेंस में एच आई वी वगैरह हो सकते हैं, और ओल्ड एज में है एथेरोस्क्लेरोसिस हो सकते हैं। ये सारे डिजीज़ जो हैं वो व्हीपिंग कफ जो है वो चाइल्डहुड एज में ही होता है, और एडोलसेंस एज में एच आई वी एड्स वगैरह होते हैं। और नेक्स्ट हमारा एथेरोस्क्लेरोसिस या फिर कैटरेक्ट कह सकते हैं, ये ओल्ड एज में जाके ही होते हैं जनरली। नेक्स्ट हमारा है सेक्स। सेक्स होस्ट क्या होता है? मेल एंड फीमेल। कुछ डिजीज़ जो हैं वो मेल को ही होते हैं, फीमेल को नहीं हो सकते। कुछ डिजीज़ जो है फीमेल को हो सकते हैं लेकिन मेल को नहीं हो सकते। जैसे फीमेल को प्रेगनेंसी रिलेटेड कोई भी एबनॉर्मलिटीज़ वो फीमेल में ही हो सकते हैं, और मेल में प्रोस्टेट हाइपरट्रॉफी हो सकते हैं, वो जो कि सिर्फ मेल को ही हो सकते हैं, फीमेल को नहीं हो सकते हैं। नेक्स्ट हमारा है इन्वायरमेंट। इन्वायरमेंट जो है वो हमने बताया था कि एजेंट और होस्ट के बीच इंटरलिंक का काम करता है। अगर इन्वायरमेंट में एजेंट फैल गया या फिर सर्वाइव करता है, अगर वो एक्टिव हुआ तो वो होस्ट को इफ़ेक्ट करेगा। इन्वायरमेंट में हमारा है फिजिकल, फिजिकल इन्वायरमेंट में वैसे ही सनलाइट बताया था, कोल्ड ह्यूमिडिटी वगैरह, सनलाइट, एयर पॉल्यूशन हो गया, वाटर पॉल्यूशन हो गया। जैसे कि वाटर पॉल्यूशन से हमें टाइफाइड फीवर होते हैं, एयर पॉल्यूशन से हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस होते हैं, ये फिजिकल इन्वायरमेंट में आते हैं। नेक्स्ट हमारा बायोलॉजिकल इन्वायरमेंट। बायोलॉजिकल इन्वायरमेंट मतलब कि हमारा जैसे कि कोई भी इन्वायरमेंट में किसी भी चीज़ की कमी हो रही हो, कोई भी वायरस वगैरह फैल रहे हो, तो वो बायोलॉजिकल इन्वायरमेंट में आते हैं। नेक्स्ट हमारा है साइकोसोशल। साइकोसोशल इन्वायरमेंट क्या होता है कि अगर कोई भी फैमिली जैसे ब्रेक हो रही है, माता पिता अगर डाइवोर्स ले रहे हैं, वो अलग हो रहे हैं, तो इस वजह से बच्चों को इफेक्ट कर इफ़ेक्ट पड़ता है, उनका मेंटल कंडीशन इफ़ेक्ट पड़ता है। या फिर अगर हमारे सोसाइटी में इलिटरेसी है, अच्छे से नहीं पढ़ पा रहे हैं, या फिर वहाँ एडुकेशन का ज़्यादा ये नहीं है, तो उस वजह से भी हमारे हेल्थ को इफ़ेक्ट करता है। अगर हमें सही एडुकेशन नहीं है हेल्थ को, हेल्थ रिलेटेड, तो उस वजह से भी हमारे हेल्थ को इफ़ेक्ट करता है। तो ये हमारा Epidemiological Triad है, जिसमें हमने एजेंट के बारे में पढ़ा, होस्ट के बारे में पढ़ा और एनवायरनमेंट के बारे में पढ़ा। I hope आपको आज का टॉपिक समझ में आया हो। अगर आपको इस टॉपिक से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप पूछ सकते हैं। Thank you.